हाँ तो बई क्या आल चाल दोस्तो सबसें विलोवी राम राम जी सबको तो आज की इस वाली वीडियो का टॉपिक रहने वाला है टाटा सफारी फेसलिफ्ट 2023 या 2024 के लौप तो बई आज की इस वाली वीडियो में सारी डिटेल्स बताने वाला हूं इस गाड़ी को लाइक कर और वीडियो एंड तक देखना चलो सब्सक्राइब कर दो वीडियो को भी लाइक कर दो तो हाल फिलाल सफारी को काफी सारे अपडेट्स दिये गए थे जैसे आपको जो है न नया bumper देखने को मिलने वाला है नई headlight से पूरी LED आने वाली है LED इस बार vertical आईगी आपको जो है पहले horizontal आती थी वेसी नहीं अब इस बार vertical देखने को मिलने वाली है और जिसके DRL जो पहले चोटी चोटी जलती थी वो अब पूरी जलती वी देखने को मिलने वाली है Indicators की बात कर तो Indicator भी इस बार Headlight में Integrated देखने को मिलने वाले हैं क्योंकि अब इसको जो DRL से पूरी जोइन होगी तो Headlight में ही इस बार Indicator देखने को मिलने वाले हैं Side की बात कर तो आपको इस Side में लगबग लगबग ना के बरावर Changes है आपको इस गाड़ी में लए देखने को मिलने वाले हैं जो की Hexa में आते थे टाटा की जो Hexa आती थी उस गाड़ी में लए आते थे 90 इंच के वही इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं Rear की बात करे तो आपको जो है, Rear में Tail Light की Design Change होती भी, देखने को मिलने वाली है। और Rear Bumper की भी Design Change होगी, इस बार यहोगी एक्सिरियर की मेजर जो है। अब आएकते दोस्तों इस गाड़ी के Interior की तरफ, तो Interior में के कहरे-चेंजेस होने वाले हैं। और दोस्तों आपको इस गाड़ी में नया गेर नोब भी देखने को मिलने वाला है, लेदर अपोस्टी आपको इस गाड़ी में आप दूसरी देखने को मिलने वाली है, चेंज होगा भै फेसलिफ्ट है, तो टाटा की आदा ते लेदर अपोस्टी काफी बदलते हैं, तो इस तो हाल-फिलाल डीजल आता है अपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है अब बात कर लें तो इस गाड़ी के लॉंच डेट की तो लॉंच डेट क्या वने वाली है तो एप्रॉक्सिमेटली ये गाड़ी सप्टमेंबर य औक्टॉमबर में रिवील कर दी जाएगी कुछ कमी पेशी रह गई हो और कुछ शूट गया हो तो आज की वीडियो में इतने था चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई वीडियो को भी लाइक कर दो मिलते अगले वीडियो में तिल देन गुड़ बाई